हे गाईज, वेलकम बैक टुमा यूटीव चैनल वायनेट लाइफस्टाइल दोस्तों गर्मियों के मौसम में कहीं तरह के फल आना शुरू हो जाते हैं इनी में से एक है जामुन का फल दोस्तों इसका स्वाद बाकी सारे फलों में से बहुत अलग होता है इस फल की मिठास भी और फलो जैसी नहीं होती है मगर ये फल सिहत के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है खास दोर पर ओयली स्किन वालों के लिए जामुन किसी वर्दान से कम नहीं है इसे खाने के भी फायदे हैं और चेहरे पर लगाने के भी चलिए हम आपको जामुन के बनने वाले दो असान होममेट फेस पैक के बारे में बताएंगे जो कि आपकी स्किन को बहुत ही जादा ग्लोइंग बनाने और स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने का काम करेंगे दोस्तों अगर आपकी सावली तोचा है और आप उसे निखारना चाहती है तो आप जामुन और शेहत से बना फेस पैक यूज़ कर सकती है आपको बता दें कि जामुन में एंटी ओक्सिडेंट की भरपूर मात्रा होती है साथी इसमें विटामिन सी और आइरन भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है तोचा पर इसे लगाने से तोचा का रंग निखर जाता है वहीं शेहद तोचा में कसाव बनाने का काम करता है इसलिए ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही जादा बैनिफिशल होते हैं चलिए हम आपको बताते हैं कि ये फेस पैक घर में कैसे तियार कर सकते हैं आपको दो बड़ा चमच जामुन का पल्प लेना है और एक बड़ा चमच शेहद चुटकी बर आप हल्दी ले लीजे इन तीनों सामग्रियों को मिक्स कर ले और एक स्मूध पेस्ट त्यार करें इस पेस्ट को चहरे पर 15 मिनिट के लिए लगा ले और उसके बाद ठंडे पानी से अपने चहरे को वाश कर लीजे ये फेस पैक आपकी त्वचा की डीप क्लीनिंग करेगा त्वचा के ओल को कंट्र लाना चाहते हैं तो आपको जामून दूद और गुलाब जल से त्यार फेस पैक का इस्तिमाल जरूर करना होगा जामून में एंटी ओक्सिडेंट पाया जाता है जो त्वचा को डीटॉक्स करता है और उसे ग्लोइंग बनाता है इस फेस पैक में दूद मिक्स करने से इसके तरीके के बारे में बताएंगे दोस्तों सबसे पहले आप जामून का पल्प निकाल लीजिए और उसके बाद उस जामून के पल्प में थोड़ा सा दूद और गुलाब जल एड़ कर लें इन तीनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अपने चहरे पर लगा बीस मिनट तक इसे अपने चहरे पर लगा राने दें और उसके बाद ठंडे पानी से अपने चहरे को वाश कर लीजिए दोस्तों ये फेस पैक हफते में दो बार इस्तमाल करने से आपकी स्किन नैच्रली क्लोइंग बनी रहेगी और आपकी स्किन की कोई भी दिक्कत होगी वे चल्दी दूर हो जाएगी तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ मेरी ये चानकरी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक क्यार इंड बाई